कर दो कि नमस्कार वाच्चो ग्लोबल अकेडमी के इस यूट्यूब चैनल पर आपका हार देख स्वागत है आज जो यह टॉपिक रहेगा यह तुम्हारा जुडियुश्री सी रहेगा जुडियुश्री यानि कि न्यायल ले और इसमें आज सुप्रीम कोर्ट पढ़ाया जा प्राइम प्राइम मिनिस्टर तक हुए थे और हलांके गवर्नर भी हो चका है गवर्नर गवर्नर की सक्तियां आज जो रहेगा यह रहेगा तुम्हारा जुडियुश्री यानि कि न्यायल ले अब इससे क्या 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 क्वेश्चन बनते हैं पहले सुप्रीम कोर्ट उसके बाद में हाई कोट न्याल ले पहली सं रचना में सुप्रीम कोर्ट और दूसरी में हाई कोर्ट इस पेसे लिए पढ़ाएंगे सुप्रीम कोर्ट है सुप्रीम कोर्ट सर्वोच न्याल ले सर्वोच न्याल ले सर्वोच न्याल ले दूसरे में पढ़ेंगे उच्छ न्याल ले और तीसरे में पढ़ेंगे अधीनस न्याल ले अधीनस न्याल ले ठीक है पढ़ना सुप्रीम कोर्ट ही है सुप्रीम कोर्ट सुप्रीम कोर्ट इसी की बात चलेगे तो सबसे पहले तो इसकी आर्टिकल से स्टार्ट करते कौन से अनुचेर में ये आता है सुप्रीम कोर्ट तो अनुचेद है इसका 124 124 के अंडर ये आता है ठीक है ये तो सुप्रीम कोर्ट की और इम्पूर्टेंट बात क्या है तो सबसे पहले तो इसका गठन कब हुआ था कौन से एक्ट से हुआ था पहला गठन पहले तो बात करेंगे इसके गठन के गठन कब हुआ और दूसरा कौन से एक्ट से हुआ था किस अधिनियम के तहट हुआ तो गठन हुआ था सत्रे सो चोहतर में पिले इस कोन सा था कहा हुआ था गठन तीसरा गठन कहा हुआ गठन कहा हुआ तो गठन कलकत्ता में सत्रे सो चोहतर में और रेगुलेटिंग एक्ट के थुर्यों ये हुआ था कैसा दी रेगुलेटिंग एक्ट रेगुलेटिंग एक्ट सत्रे सो तहित्तर की थ्रिव इसका गठन हुआ था ठीक है जी और शुरू में कितने न्याए धीस इसमें रहे थे पहला पॉइंट पहली बात तो याद रखना सुप्रीम कोर्ट ये यूनिट्री है यूनिट्री यूनिट्री का मतलब होता अपने आप में एक ये ठीक है जी दूसरी बात ये है कि जब इसका गठन किया गया था तो कितने जज इसमें रहे थे और कौन चीप ज़स्टिस रहा था तो पहला पॉइंट कुछ इंपोटेंट बात पहली चीप ज़स्टिस कौन बना था दूसरा पॉइंट अन्य न्याएदीस कौन रहे थे दूसरा अन्य न्याएदीस कौन थे और अच्छ न्याले कि आपको पता है कि अच्छ न्याले कौन से थे और कौन कौन का पहले गठन हुआ था पहले तीन उच्छ न्याले है हलांकि टोटल तो पच्छीस है तो पहले तीन टोटल कितने हैं पच्छीस है पहले तीन पहला था कलकत्ता कलकत्ता उच्छ न्याले दूसरा था बंबई और तीसरा मद्रास अगर इनकी डेट की बात की जाएंगे तो येर तो सबके सेम ही रहेंगे हलांकि इसकी डेट चेंज हो जाएंगी तो डेट इसकी जो रहेंगी डेट में चेंजमेंट हो जाएगा पहला कलकत्ता माला हुआ था दू जुलाई अठारा सो बासट दो जुलाई अठारे सो बासट ये हुआ ता दो जुलाई अठारे सो बासट और ये हुआ ता चोध है अगस्त अठारा सो बासट और ये पंद्र है अगस्त अठारा सो बासट और उत्तर प्रदेश वाला हुआ ता ठारे सो चिया सट बासट के बाद चिया सट में ठीक है जी तीसरा कोश्चन न्याया दीसों की न्याया दीसों की वर्तमान संख्या सुप्रीम कूर्ट में ठीक है जी चोधा कुश्चन केस केस वर्स में न्याया दीसों की संख्या बढ़ाई गई वर्स में न्याय दीसों की संख्या बढ़ाई गई और पांचवा क्वेश्चन पांचवा पॉइंट लास्ट चेंजमेंट कभ हुआ लास्ट चेंजमेंट कभ हुआ कभ हुआ ठीक है जी लास्ट चेंजमेंट की जब हम बात करेंगे तो लास्ट हुआ था 2019 में बढ़ाए गए थे जो लास्ट चेंजमेंट आप लिख सकते हैं 2019 में हुआ था 2019 में 30 होते थे चीप जस्टिस मुख्य न्याइदीस से अलावा अब वो 33 कर दिये गए थे तो फिर एक प्लस 33 की सनरचना लास्ट में बनाई गई एक मुख्य न्याइदीस और उसके अलावा 33 और अन्य न्याइदीस एक प्लस 33 एक प्लस 33 ये अन्य न्याइदीस हैं और एक मुख्य न्याइदीस किस किस वर्स में न्याइदीसों की संख्या बढ़ाई गई तो इसका चेंजमेंट 1956 साइठ ससतर सतासी और आठ और उन्नीस में तो लिख लीजिए पहला 1956 में बढ़ाई गई 1956 के बाद में साइठ में बढ़ाई गई 1956 में उन्नीसों साइठ में उन्नीसों ससतर में उन्नीसों सतासी में 2008 में और लास्ट चेंजमेंट हुआया 2019 में ठीक है जी अब यह कितने कितने बढ़े हैं और किस किस वर्स में तो यह होगा कितने कितने बढ़ाई गए है पहले संसुदन से कितने बढ़ाई गए थे संसुदने 56 में हुआ था साइट में हुआ था सससतर में हुआ था 87 में 2008 में और 2019 में यह नरिंदर मोदी और यह लास्ट बाला किया था 2008 में मन महुन सिंग के द्वारा और यहां कुन था पंडिस जभारलाल नहरू इधर भी और इधर भी यहां मुरार जी दे आई थे ठीक है जी और यहां राजी बादी था 1987 ठीक है जी नियाए दीसों की वर्तमान कितनी है वर्तमान है 34 1 प्लस 33 1 प्लस 33 संख्या ठीक है अब इसके बाद में अगले पॉइंट से पहला पॉइंट मूल संबी दहान में मूल संबी दहान में मूल संबी दहान में नियाए दीसों की संख्या नियाए दीसों की संख्या 1 प्लस 7 थी एक चीप जेस्टिस और उसके बाद में 7 अन्य नियाए दीस यानकि एक प्लस 7 एक मुख्य नियाए दीस एक मुख्य नियाए दीस और 7 थे अन्य नियाए दीस जब संबी दहान लाग हुआ था यानकि वर्तमान समय में उस टाइम पर तो एक प्लस 7 की संग रचना साथ अन्य नियाए दीस एक प्लस 7 अब फिर 1956 में एक प्लस 7 के बाद में हलंकि ये चीप जिस्टिस जो मुख्य नियाए दीस है ये हर्व उसमें एक ही रहेगा और जो बाकी है जो 33 पहुँची है अब फिलाल में साथ से वो कैसे पहुँची है कितने कितने बढ़ाई गए थे दूसरे पॉंट से तो 1956 वाला अमेंडमेंट 1956 में ये साथ थे पहली बार उन बढ़ाए गए थे 3 तो ये हो गाए जिए एक प्लस 10 एक प्लस 10 ये मुखे न्याय धीस है एक और ये अन्य न्याय धीस है यानि कि पहली बार में बढ़ाए गए तीन और उसके बाद में फिर 1960 में फिर बढ़े थे 3 1960 में एक प्लस 10 है एक मुखे और बाकी तेर है अन्य थे अन्य थे तीसरा तीसरा हुआ था उन्नीस सो ससेत्तर में चौथा चौथा प्वेंट उन्नीस सो ससेत्तर में ये बढ़े थे 4 एक बार में बढ़े हां से और यहां तक तो बढ़े गे 3 साथ से और ये 10 ठीक है जी और इसके बाद में 10 से और तीर है तीन ये बढ़े गए और तीन ये बढ़े गए ठीक है जी इसके बाद में बढ़े हैं फिर ये 4 तीर है से सत्र हो गई है उन्नीस सो ससत्तर में तो एक प्लस सत्रे एक प्लस सत्रे एक मुखे और सत्रा अन्ने अब बात करेंगे कितने हो गए जी ये चार यहां बढ़े पहले चार बढ़ेंगे ये चार ये हो गए ससत्तर वाला संसोदन अब चलेगा सतासी वाला संसोदन सतासी में जो हुआ था चौथा पाच वाला उन्नी सो शत्तासी में तो शत्तासी की संरचना क्या है एक रहेगा सत्तरा से पच्चीस हो जाएंगे सब एक प्लस पच्चीस एक पलस पच्चीस एक मुखे और पच्चीस अन्ने न्याय दीस अब बढ़ जाएंगे ये 5 1987 के बाद में 2008 में छटवा 2008 मन मौहन सिंग सहाव तो ये 1 पलस 30 कितना बढ़ गया? चार ये बढ़ गए और यहां बढ़े थे 8 और 8 से फिर ये बढ़े 5 और लास्ट वाला 2019 में हुआ है 2019 में तो 1 पलस 3 1 पलस 33 तो ये प्रिजेंट वाली आज जतने भी जाएधीस हैं तो 1 पलस 33 हैं तो ये यहां बढ़े गे तुमारे 3 और ये प्रिजेंट की संरचना है प्रिजेंट में प्रिजेंट में निया आदीश तो ये ये आप देख सकते हैं एक बार ये है निया धीशों की संरचना सुप्रीम कोर्ट के गठन का हुआ था गठन का हुआ था किस एक्ट के तहित किया गया था नियाले केतने होते हैं सबसे उपर सर्वोच्चे उससे नीचे उच नियाले 25 हैं सुप्रीम कोर्ट एक है अपने आप में यूनिट्री है और सुप्रीम कोर्ट कौन से अनुछेद में आता है 124 इंपोटेंट बात है ठीक है जी इसके बाद में ये मूल संबी धान में नियायद 200 की संक्या एक प्लस साथ फिर 56 में संसोधन किया गया एक प्लस 10 कर दीगे 7 बढ़ाई फिर 3 बढ़ाई फिर 4 4 के बाद में फिर 8 बढ़ाई 8 के बाद में फिर 5 बढ़ाई थे 30 और आप कर दीए हैं 33 ठीक है जी इसके बाद में अब चलेंगे अनुचेद 125 पर अनुचेद 125 अर्टिकल 125 अर्टिकल 125 अनुचेद 125 अनुचेद 125 इसमें आते हैं सुप्रीम कोट के न्याय दीसों के वेतन और बत्ते का प्रावधान सुप्रीम कोट के न्याय दीसों के वेतन और भत्ते सर्वोच न्याय दीसों के वेतन और भत्तों का प्रावधान वेतन और भत्तों का प्रावधान अर्टिकल 125 अनुचेद 126 अर्टिकल 126 अनुचेद 126 अनुचेद 126 है तुमारा कारेकारी मुख्य न्याय दीस अभी कारेकारी मुख्य न्याय दीस कोन होते हैं अभी बताते हैं कारेकारी मुख्य न्याय दीसों का प्रावधान कार्कारी मुखेन्या तिस कार्कारी मुखेन्या तिस कारयकारी मुख्य न्याय दीज कारयकारी मुख्य न्याय दीज जब वर्तमान वाला जो cheap justice है जो वर्तमान वाला cheap justice है अगर वो किसी वज़े से present ना हो अपने काम करने में असमर्थ ना हो या फिर प्रिजेन्ट ना हो या फिर उसका पद पहले से खाली हो तो उसकी जगाँ पर राष्टपती किसी दूसरे वेक्ति को तो सुप्रीम कोट का ही वो वरिष्टम न्यायदीस होता है तो सुप्रीम कोट के किसी वरिष्टम न्यायदीस को राष्टपती के द्वारा चुना जाता है उसको बोलते हैं कार्यकारी मुख्य न्यायदीस यानि कार्य करने के लिए कौन से न्यायदीस को चुनाया गया है, जब वरत्मान वालिये का पद पहले से खाली हो, किसी बिमारी की वजए से उसकी डेत हो गई हो, या फिर खाली हो, या फिर वो अपने काम करने में अस्मर्थ नहो, तो उसको बोलते हैं, कारेकारी मुख्य नियाएदीस का प्रावधान तो आप इसमें अगर थोड़ा से लिखना चाहिए तो लिख सकते हैं जब वर्तमान वाला न्यायधीस वर्तमान वाला न्यायधीस कापद खाली हो या फिर आप ऐसे बोल सकते हैं वो अपने काम करने में समर्थ ना हो या अपने काम को करने में असमर्थ ना हो ना हो या फिर आप ऐसे बोल सकते हैं कारणवस पद खाली हो या किसी कारणवस पद खाली हो खाली हो तो कार्रेकारी मुख्य न्याइधीस को चुना जाता है तो उस समय राष्ट पती के द्वारा राष्ट पती के द्वारा उसको चुना जाता है उसको चुना जाता है दो कुश्चन यहां से यह बनते हैं कि एक तो इसको सपत कोन दलाता है और उसको चुनता कोन है तो चुनता तो राष्ट पती है और सपत भी राष्ट पती ही दलाएगा कब भरेगा पती है जब किसी नियाएदीस की निक्ती नहीं हो जाती है तो तीन पॉइंट बन से हैं यहां से पहला पॉइंट पहला दूसरा और तीसरा पहला सपत कौन दिलाता है दूसरा चुनता कौन है तो पहले तो सपत कौन दिलाता है सपत ओथ तो राष्टपती दिलाता है इसको सपत प्रिजिडेंट राष्टपती सपत दिलाएगा सपत इसके बाद में चुनता कौन है इसको चुनता कौन है तो बाई साब राष्टपती चुनता है इसको राष्टपती राष्टपती चुनता है तीसरा कोश्चन कब तक के लिए कब तक के लिए तो जब तक के लिए चुनेगा जब तक की न्याय धीस की नुक्ती नहीं होगी जब तक न्याय धीस की न्युक्ती नहीं होगी जब तक न्याय धीस का पद नहीं भरेगा तो जब तक तो न्युक्ती रहेगी ही रहेगी तो यह यहां से कुश्चन बन जाते हैं तीन कि न्युक्ती कौन करता है और उत कौन दलाता है कब तक खाली रहेगा नाम क्या है कारेकारी मुख्य न्याय धीस आर्टिकल 126 में इसका प्रावधान है अब बात करेंगे आर्टिकल 127 की एड होक जजज तधर्थ मुख्य न्याय धीस आर्टिकल 127 तधर्थ मुख्य न्याय धीस अनुचेद 127 इनको बोलते हैं तधर्थ मुख्य न्याय धीस एड होक जज एड होक जज और हिंदी हम बोलते हैं इनको तधर्थ न्याय धीस तधर्थ न्याय धीस एक इनका अनुचेद 127 हो जाएगा एड होक जज क्या होते हैं क्या इनका काम उता है कितने टाइम के लिए चुने जाते हैं इनका टाइम पीरड बहुत इंपोटेंट कैई वर पूछ गया है तो क्वेश्चन कितने बन जाते हैं यहां से एक आर्टिकल क्या है कितने वर्ष के लिए चुने जाते हैं कौन इनको चुनता है और इनका कार्रे क्या है तीन कोशन यहाते बनते हैं पहला कितने जाते हैं पहला इनका वर्ष क्या है तो पहला कोश्चन इनका वर्ष चुनता कौन है इनको इलेक्टर इलेक्टर चुनता कौन है चुनता कौन है और तीसरा ओथ किसके द्वारा दलाई जाती है ओथ सपत तो निश्चे सी बात है कि राष्ट पतीज है उपर वाले काम के लिए तो वर्ष क्या है इनका तो वर्ष है इनका इसको चुनता है राष्ट पती राष्ट पतीज को चुनता है रो वही सपत दलाता है और वर्ष क्या है इनका वर्ष इनका ये है कि जब किसी केस में या मामले में वकीलों की संख्या बराबर पड़ जाती और केस का रेजल्ट नहीं निकल पाता है मालो किसी केस में या तुमारा वकीलों का जो बेंच है वो बेंच में है दस वकील और केस का रेजल्ट नहीं निकल पा रहा है तो इसमें जो वकील रहेंगे वो तुमारा विसम संख्या में रहेंगे यान कि ओर में या तो तीन, पांच, साथ नो, ग्यार है क्यों अगर पांच भी रहेंगे तो तीन, एक साथ चले जाएंगे और दो, एक साथ चले जाएंगे तब भी केस का रजल्ट निकल जाएगा तो ऐसे केस में एड हॉक जज़ेज का प्रावधान सबसे बेस्ट है तो वर्क क्या है अनका जब कम्प्लीट बेंच पूरी ना हो जब सुप्रीम कोर्ट की जब सुप्रीम कोर्ट की बेंच पूरी ना हो यह bench है, panel एक तरीके से, यानि कितने नियायाधीस हैं उसमें, sorry, वो वकील नहीं है, यह नियायाधीस हैं, वो ठीक है की? जब Supreme Court में bench पूरी ना हो, bench यानि कि panel, कितने नियायाधीसों का वो panel है, bench पूरी ना हो, या गनपूर्ति ना हो पूरी, कोरम कोरम में कई बार पता चका हूं कोरम क्या होता है तो जब गनपूर्ती पूरी ना हो और time period केतना है इनका time period होता है इनका 2 साल important कई बार पूछा गया है तो time period इनका 2 साल है ये 2 साल के लिए चुने जाते हैं time इनका 2 साल time time दो year दो साल के लिए चुने जाते हैं दो साल के बाद पूरा हो जाएगा फिर दुबारा से दूसरे चुन जाएंगे ठीक है पूरी ना हो दूसरा point इसमें यह और लिख लो एक complete bench के लिए न्यायदीसों की संक्या तुम्हारा और संक्या में हो गया इनकी तीन वक्त तीन हो सकते हैं न्यायदीस पांच साथ नो ग्यार है तीर है तो इस तरीके से संक्या हो सकती है इनको गोलते एड होक जजर तधर्त न्यायदीस एक सो पच्चीस एक सो चब्वीस और एक सो शत्ताइस हैं एक बारा एक सो पच्चीस में न्यायले की न्यायदीस लिखनेंगे अब यहाँ पर सर्वुच न्यायले की सर्वुच न्यायले की न्यायदीस न्यायदीसों के वेतन और भत्ते 126 में कार्यकारी मुख्य न्यायदीस और 127 में एड होक जजर हैं तीसरा पेज से चलते हैं एक पूछ जाता है कि सबसे बड़ा बेंच कौन से किसमें था सबसे दूसरे नंबर का कौन से वाले में था तो एक कौशन पूछा जाता है कि सबसे बड़ा बेंच सबसे बड़ा बेंच सबसे बड़ा बेंच सुप्रीम कूर्ट के न्याय दीसों का न्याय दीसों का कौन से केस में था कौन से केस में था तो यह केस वानन्द भारती केस में था इसका आंस्वर है केस वानन्द भारती केस वानन्द भारती का जब पॉइंट आएगा तो आगे भी बता देंगे क्या पॉइंट था है केस वानन्द भारती तो इसका आंस्वर है केस वानन्द भारती केस क्या था बताएंगे वो भी केस वानन्द भारती केस यह जब हुआ था यह जब सरकार के द्वारा संबी धान के धाचे को चेंज किया जा रहा था तो इसमें अपना इसने रोजान दिया तक वह क्या होना चाहिए क्या नहीं होना चाहिए तो दूसरा पॉंट हालां कि यह आगे बताएंगे अभी जब बाद यह आएगा केस वानन्द का नोट नंबर दू दूसरा सबसे बड़ा बेंच है दूसरा सबसे बड़ा बेंच न्याया धीसों का न्याया धीसों का किस केस में था तो इसका अंसर आएगा गोलकनात वाद केस यह क्या था यह भी आगे बताएंगे अभी गोलकनात वाद केस गोलकनात वाद केस अब बात करते हैं न्याया धीसों की इलिजिविल्टी क्या है इनकी न्याया धीसों की इलिजिविल्टी eligibility of judge न्याया धीश की योग गता न्याया धीश की योग गता पहली भारत का वेक्ति हो किसी उच्च न्याले में पांच वर्स जजरा हो और दस वक्त तक अधी वक्ता या वकील का कार्रे किया हो तीन इंपोटेंट पहला पॉइंट तो भारत का नागरे को पहला सिटीजन्स ओफ इंडिया भारत का नागरे को पहली सर्थ दूसरी सर्थ भारत के किसी भी उच्च न्याले में पांच वर्स जजरा हो तीसरा दस वर्स तक वकालत की हो किसी भी उच्च न्याले में दस वर्स तक वकालत की हो तो ये तीन पॉइंट है पहला दूसरा और तीसरा अगर कोई व्यक्ति इन बातों पर अमल करता है तो उसका सिलक्षन हो जाएगा न्याया धीस के लिए हालांके चौथी भी है एक कि राष्ट पती की निखा में अच्छा व्यक्ति हो लिख लीजिए एक बार ये पूछा गया है एक बार चौथा पॉइंट राष्ट पती की निखा में राष्ट पती की निखा में अच्छा चरित्र हो करेक्टर अच्छा होना चाहिए ठीक है जी नोट नमबर तीन न्याया धीस को सपत कौन दिलाता है कौन दिलाता है तुन्याया धीस को सपत कौन दिलाता है तो इसको दिलाता है राष्ट पती सपत उत राष्ट पती सपत दिलाता है चुनता कौन है इसको नोट नमबर चार सुप्रीम कोट चलो इनका कोलेजियम से बताएंगे कोलेजियम क्या होता जब कोलेजियम की बार ये गी तब इसका डिस्कस कर देंगे की इसको चुना कैसे जयता है अब यहां पर नहीं करेंगे इसको नोट नंबर 4 इचा रटाओ कोलेजियम पर चलते कोलेजियम क्या है नेक्सट पेस से देखते कोलेजियम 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 यह एक बूर होता है जो न्याया दीसों का चुनाब करता है तो कॉलेजियम, न्याया धीसों का चुनाव, चुनाव नहीं, सौरी न्युक्ती, क्या ये बोर्ड है एक, तो सुप्रीम कूर्ट के न्याया धीसों को चुनने का, कितने इसमें सदस्य होते हैं, ये पूछा जाता है, पहला, इसके सदस्य, सदस्य, सदस्य में एक तो होता, Chief Justice of India, फर्स्ट, Chief Justice of India, भारत का मुख्य न्याय धीस, भारत का मुख्य न्याय धीस, एक तो रहेगा भारत, एक रहेगा न्याय धीस, भारत का मुख्य न्याय धीस, भारत का मुख्य न्याय धीस, अब वो एक ही है तो एक ही रहेगा, और इसके अलावा चार रहते हैं, Supreme Court के वरिष्ट थम न्याय धीस, चार जो रहेंगे, तो Supreme Court के वरिष्ट थम न्याय धीस, वरिष्ट थम न्यायदीस तो एक तू रहेगा कोलेजियम में भारत का मुख्य न्यायदीस और उसके लावा सुप्रीम कोल्ट के चार वरिष्ट थम न्यायदीस यानि कि पाँच जो मेंबर्स होते हैं वो कोलेजियम के सदस्से होते हैं सुप्रीम कोल्ट के न्यायदीसों को चुनने का अब बारी-बारी से देखते हैं कि जो हाई कोट हैं तो हाई कोट के जो न्यायदीस हैं उनको कौन चुनतार कैसे चुनता है दूसरा जो जलाय न्यायले हैं यानि कि डिस्टिक न्यायले तो डिस्टिक न्याय लेके जो जज हैं उनको कौन चुनतार किस तरीके से चुनता है और मुख्य न्याय धीज को कौन चुनतार किस तरीके से उसको चुना जाता है तो note number one सबसे पहले बात करेंगे Chief Justice of India की भारत के मुख्य न्याय धीज तो भारत का मुख्य न्याय धीज कैसे चुना जाता है कितने वेक्तियों से सहमती लेनी पड़ती है कि यही बनेगा और यह तो पता ही कि राष्ट पती तो रहे गई रहेगा वह तो नाम का होता के वल मोहर लगाने के लिए ठीक है तो इसमें लखेंगे पहला पॉइंट है भारत का राष्ट पती चुनता है राष्ट पती चुनता है इलेक्ट करता है पिलस सपत दिलाता है सपत दिलाता है पिलस जो 33 और न्यायदीस हैं जो 33 एक से अलग हैं उनका भी इसमें सलहा होती है कि वही कौन बनना है तो दूसरा सुप्रीम कोर्ट के अन्य न्यायदीस अन्य न्यायदीसों की सलहा पर सलहा पर चुना जाता है कितने वेक्टी हो गई है यह हो गई तुम्हारे अब एक राष्टपती और 33 वे न्यायदीस प्लस तीसरी राजियों के उच न्यायलियों के मुखे न्यायदीस मुखे न्यायदीसों की सलहा पर यानि की 25 यह हो जाएंगे वही 25 उच न्याल ले तो 25 वेक्टी तो यह हो ही जाएंगे ठीक है जी और एक भारत का राष्टपती हालांकि इसमें PMO हालांकि प्रदार मंतरी का इसमें योगतान होता है थोड़ा सा उसी की सफारёз परस में चुना जाता है उसका भी और सुप्रीम कोल्ट के अन्य न्यायदीस जो तीतीस वाले हैं उनका भी सहयोग रहता है तीसरा राज्य के जो अच्छ न्याल ले हैं उनके मुख्ठ न्यायदीस से सलहा पर ये चुना जाता कि कई बार ये quotation की रूप में दिया गया है कि बही कतन दे करके निमलिखत में से कौन सी बात ठीक है तो इस बात को याद रखना ये हो जाएंगी हलांकि इसमें एक दो दूसरा नोट नमबर दो नोट नमबर दो राज्यों की उच्च नियायादीस यानि की जो pond 25 हाई कोर्स हैं उनकी मुखे नियायदीस कैसी चुनी जाते हैं उच्च नियायदीस को कैसी चुना जाता है कैसे चुना जाता है तो पहला पॉइंट पहले वाले में चेंजमेंट यह हो जाएगा कि जो चीफ जेस्टिस ओफ इंडिया है उसको तो सपत दलाएगा राश्ट पती लेकिन राज्जे वाले में राज्जे पाल हो जाएगा सपत के लिए चुनेगा उसको राश्ट पती जीए पहला पॉइंट पहला पॉइंट राश्ट पती चुनता है भारत का राश्ट पती चुनता है बस सपत वाला उथ वाला चेंज हो जाएगा भाई वो बड़े लेवल पर सुप्रीम गोर्ट का तो राश्ट पती दलाता है राज्जे वे आ रा तो राज्जे पाल दलाएगा दूसरा पॉइंट चेंज हो जाएगा उथ वाला वससे ठीक है तो सपत राज्ये राज्जे पाल दलाता है तीसरा राज्जे के राज्जे के जो भाई मानलो तुम्हारा उत्तर प्रदेश की जो हाई कोट है उत्तर प्रदेश वाला या हर्याना वाला कोई साथ हो सकता है तो जब उसके मुक्य न्याइधीस की न्युक्ति की जाती है तो चुनिएगा तो राष्ट पती इसको ठीक है जी लेकिन सपत उसको राज्य पाल दिलाएगा सम्बंदित राज्य का तीसरा पॉइंट यह है कि जो उत्तर प्रदेश का न्याले है तो उत्तर प्रदेश के जो मुखे न्याय धीश से अलग जितने भी न्याय धीस रहेंगे तो उनकी सला इसमें important रहेगी, उनसे सला लेनी पड़ेगी कि ये ठीक रहेगा या नहीं रहेगा तो संबंदित राज्य लिखना है संबंदित राज्य संबंदित राज्य संबंदित राज्य के उच न्यायले के अन्य न्याया धीस अन्य न्याया धीसों की सलहा पर सलहा पर चुनाब किया जाता है चुना जाता है दूसरा ये तो हो जाएंगे तुमारे उच्छ न्याया धीस सुर्य ये उच्छ न्याया धीस करना ये ठीक नहीं है यहाँ करो ये राज्यों के उच्छ न्यायाधीस को कैसे चुना जाता है ठीक है तीसरा अब जिला न्याया धीसों को कैसे चुना जाता है तीसरा नोट नमबर तीन जिला न्याया धीसों को कैसे चुना जाता है जला नियादीस जला नियादीसों को कैसे चुना जाता है तो इसका कैसे होता है चेन इसका चैन कैसे होगा तो पहला वह एक तो इसको चुनेगा तो रज्यपाली वह ये जला जब नियादीस की बात चल रही है जला नियादीस यानि कि डिस्टिक जजज है वो कैसे चुनेगा तो पहला पॉइंट तो इसमें रज्यपाल चुनेगा और ये आर्टिकल 233 में आता है जला नियादीसों को कैसे चुनेगा जाता है ये आर्टिकल 233 आर्टिकल 233 तो रज्यपाल चुनता है दूसरा सल्हा भी तो किसी ना किसी की रहती होगी तो बिल्कुल रहती है सल्हा रहती है मुखे नियादीस की इसमें संबंदित राज्य के संबंदित राज्य के संबंदित राज्य के नियादीसों की सल्हा पर सल्हा पर तो ये जला नियादीस को कैसे राज्यपाल चुनता है इसमें संबंदित जिस राज्य का कूर्ट है बहुए डिस्टिक तो बहुत है किसी एक प्रांत में तो एक तो राज्यपाल उसको चुनेगा दूसरा जो संबंदित राज्य है जिसमें उसका चुनाब होना है तो उसके नियादीस की सल्हा भी इसमें लेनी पड़ेगी ठीक है जी यह है तुम्हारी नियादीसों का केसी चुना जाता है जाता है इसके बाद हम बात करेंगे इनके टेन नियूर की पड़ाब धी टेन नियूर पड़ाब धी टाइम पीरियड तो दू बात करेंगे एक तो सुप्रीम कोर्ट वालों की और एक हाई कोर्ट वालों की पहला दूसरा तो पहला है सुप्रीम कोर्ट के सुप्रीम कोर्ट के नियाया धीसों का कारेकाल और दूसरा उच्छ नियायलियों के के तो इनका होता है छे साल ये पैंसट वर्स छे साल या पैंसट वर्स छे साल या पैंसट वर्स जो भी एज पहले होगी जो भी एज पहले हो इन दौनों में तो जो इसी भी पहले हो जाएगी उसी पर टाइम पीरिड खतम हो जाएगा उनका जो भी पहले हो दूसरा उच्छ न्यायल लेकि न्यायद 200 को कार्रेकाल इसका होता 62 वर्स तक यानि कि 62 वर्स तक ही ये अपने समय पर रहे सकते हैं 62 से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए तो यह हो जाएगी बात टेन्यूर की पदाबधी यानि कि कितनी साल तक का इनका टाइम है तो अब अगली कलास कल करेंगे चार चालीस होगे ठीक है ये अगा टॉपिकोर हो जाएगा भी अब बात करेंगे सुप्रीम कूर्ट के छेत्रा दीकार छेत्रा दीकार ये आर्टीकल 131 में आता है ये रहेगा टॉपिक कल के लिए वीडियो चिल लगे तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब चैनल को जरूर करें धन्यवाद 14प autocone खॉफिक करेंगे कि अधा करेंगे खॉफिक करेंगे इसकते ग्रह fl prत